हेलो स्टुडेंट्स, एक्सेसाइज 6.3 के कुशन नम्बर 3 से हम कंटिन्यू करते हैं कुशन नम्बर 3 क्या है Find the square roots of 100 and 169 by the method of repeated subtractions यानि कि आपको repeated subtraction method का यूज करना है और square root निकालना है देखो square root निकालने के अपने सेलेवस में 3 method है एक first method दे रखा है prime subtraction method second method है prime factorization और third method है division method तो जो भी method आपको वहाँ पर given हो आपको इस method का यूज करना है और अगर वहाँ पर कोई सभी method यूज नहीं given हो तो आप हो सेगे तो आप prime factorization method का यूज करें वो सबसे simple method माना जाता है ये भी simple method है इसको कैसे solve करेंगे बहुत simple है आप इसमें जैसे आपने 6.1 में sum of odd number लिखा था तो आप plus करा था odd numbers का तो यहां हम odd number को minus करेंगे कैसे 100 में से 1 minus करें कितना आएगा 99 फिर 100 में से 99 में से 3 को minus करें 96 96 में से 5 को minus करें 91 91 में से 7 को minus करें 84 84 में से 9 को minus करें 75 इसे आपको 75 में से जब तक करना है जब तक 0 नहीं आ जाए 75 में से 11 minus करें 64 64 में से 30 minus करें 51 51 में से 15 minus करें 36 36 में से 17 minus करें 19 और 19 में से 19 minus करें तो क्या आएगा 0 यानि कि 0 आएगा हमारे odd number minus करने पर कितनी बार minus करा odd number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10 तो इसका मतलब है 100 का square root कितना आया हमारे पास 10 और आपको बताएगी कि 100 का square root कितना आता है 10 तो इस तरह से आप ये कुशन कर सकते हैं बहुत सिंपल कुशन है कि ओल आपको इस में से odd number minus करने हैं जैसे मैंने 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19 इसका आगे 21, 23 odd number इसे आपको 169 वाला कुशन फोल करना है तो आप कर सकते हो इस कुशन को easily है बहुत सिंपल है अब हम कुशन number 4 continue करते हैं इसको आप note कर लें एक बार ओके कुशन number 4 कुशन number 4 क्या है find the square root of following number by the prime factorization method हमें square root निकालना है लेंगें कौन से method से prime factorization method से prime factorization method यूज करना है यह आप छोटी क्लास में पढ़ चुके हो जब आपने SCF और LCM निकाला होगा तो आपने prime method का यूज किया गया है इस तरह से factor करने आपको 729 के तो start करें factors करने से पहले आपको divisible के rule होने चाहिए divisible by 2 2 का rule क्या है कि अगर once digit 0, 2, 4, 6 and 8 हो तो वो 2 से divide होता है इसके अलाबा अगर जो number given हो उनके digit को plus कर दें तो अगर वो 3 से divide है तो हमके सकते हैं कि ओ number भी क्यों जाएगा 3 से divide 5 का rule क्या होता है पीछे 0 या 5 होना चाहिए यह once digit इसके अलाबा और भी rule होते हैं तो आपको प्रेक्टिस करनी है बार बार तो आपको यह prime method आ जाएगा यह 2 से divide नहीं हो सकता यह 3 से divide हो रहा है क्यों? 7 और 2 9 और 9 और 9 18 18 3 से divide होता है इसके हम इसको 3 से divide करेंगे 3 2 6 4 3 फिर 3 से divide हो रहा है 81 3 से 27 3 से 9 3 से 3 3 से 1 टाइम तो अग इसके factor देखें हम क्या क्या है 3 3 3 कितनी बार है? 1 2 3 4 5 6 तो square root में आपको दो-दो के pair बनाने है वहाँ पर इस cube root में हम में 3 3 के group बनाएते यह pair only 2 के बनाएं या गूरूप किसकों नहीं है? 2 के तो square root कितना आएगा? और once digit लेनी है 3 3 3 3 3 9 9 3 27 तो आपके पास इसका answer आए गया 729 का 27 हम इसका एक और कुशन देखते हैं C वाला कुशन C वाला कुशन देखते हैं सारे कुशन इसे ही करने हैं आपको आप ये 2 से डिवाइड नहीं होगा 1 आगया पीछे इनको 8 करें 4 और 4 8 8 और 1 9 9 3 से डिवाइड होता है तो इस रिजन से ये 3 से डिवाइड हो रहा है 1 टाइम्स 4 टाइम्स 7 टाइम्स फिर देखो इन 3 को 8 करने पर 12 आ रहा है तो ये 3 से डिवाइड हो रहा है अब 9 और 4 13 होता है तो ये 3 से डिवाइड होगा नहीं 5 से होगा नहीं 7 की टेवल में आते हैं 49 7 की टेवल में 49 कितने टाइम्स आते हैं 7 टाइम्स तो इसके हमने फेट्टे करें तो क्या है हमारे पास अब इसके हम गुरूप बनाएं टू-टू के एक गुरूप, दो गुरूप और थ्री गुरूप तो इसका स्क्वार रूड कितना है हमारे पास तू-थ्री-सेवन यानि की फोर्ती-टू तो इस तरह से आप इस के कुशन नमबर 4 को कप्डिट कर सकते हैं